मेरा सवाल है आपसे कि दिल्ली के आज के जो हालात हैं उनके लिए आप किसको जिम्मेदार मानते हैं?
देखिए, बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन मैं मानता हूँ कि ये समय किसी पर उंगली उठाने का नहीं है। ये समय इस आग को बुझाने का है, जहाँ चोट है वहाँ पर मरहम पहुँचाने का है और एक संकल्प लेने का है कि हम अगर एक दूसरे से कोई विवाद करते हैं तो उसको संवाद के माध्यम से हम हल भी कर सकते हैं। हमें कहीं संवाद से आगे जाने की आवश्यकता नहीं है। भाई भाई पर हमला करे, भाई भाई के घर को जलाए, ऐसा कैसे भारत में हो सकता है? ऐसा नहीं है कि हुआ नहीं है, होता है, बहुत दफ़ा हुआ है, लेकिन राजधानी में हमारे इस इस पवित्र केंद्र में आज हम एक दूसरे के साथ ऐसा करें, पहले इसको रोकें, फिर जो भी चर्चा करनी है वो बाद में चर्चा करेंगे।
लेकिन खुर्शीद साहब, जिम्मेदारी तय करना भी तो जरूरी है ना। किसको जिम्मेदार मान लें कि पूरा सिस्टम फेल हो गया, गृह मंत्रालय फेल हो गया, गृह मंत्री फेल हो गए या दिल्ली पुलिस फेल हो गई?
देखिए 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 मैं मैं किसी को बधाई या मुबारकबाद तो दे नहीं सकता हूं कि ऐसा हुआ है, लेकिन मैं इतना ही कह रहा हूं कि आज आज ये बात, आज ये समय ये बात तय करने का नहीं है। वैसे ये बात सही है कि एक संस्थाएं हैं, जैसे कोर्ट है, कोर्ट भी बहुत सूझबूझ के साथ, बहुत केयरफुली जो भी कहेगा वो बहुत बहुत ये समझ के कहेगा कि इसका कोई गलत प्रभाव कहीं ना पड़े। लेकिन कोर्ट को जो अधिकार है वो हम कोर्ट के पास रहने दें। वो समझदार होते हैं, उनके पास अनुभव होता है और उनकी बात को बहुत बहुत संजीदगी के साथ, गंभीरता के साथ लिया जाता है। राजनीतिज्ञ जो भी कहेंगे उस पर कहीं ना कहीं शुभे शुभे का प्रश्न चिन्ह लग जाएगा, संदेह का प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। इसलिए मेरी आपसे विनती है कि इस समय सिर्फ ये पूछिए कि हम मरहम कैसे लगा सकते हैं, आग कैसे बुझा सकते हैं। हम किसी पे आरोप नहीं लगाना चाहते। आरोप लोग लगाएंगे, लेकिन मैं ये मानता हूं कि इस समय जिम्मेदार लोग आरोप ना लगाएं तो बेहतर है।
लेकिन सरकार तो आप पर आरोप लगा रही है और दिन एक से लगा रही है कि विपक्ष ने जानबूझकर राजनीतिक तौर पर हारने की वजह से इस तरीके की साजिशें की।
जरूर लगा रही है। <laughs> ज़रूर लगा रही, ज़रूर लगा रही है और उससे उससे कोई हम पर कोई हम पर असर नहीं पड़ रहा है। हम, हमको सरकार दुखी करना चाहे, सरकार हमको, हम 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 पर जख्म करना चाहे, सरकार हम पर प्रहार करना चाहे, हम सह लेंगे। लेकिन इस समय जो साधारण हमारे देश का नागरिक है, आज उन मासूम लोगों के साथ जो हो रहा है वो रुकना चाहिए। इससे ज़्यादा हम और क्या कह सकते हैं? हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये बात तो रुकनी चाहिए। सरकार को समझ है क्या सरकार को समझ नहीं है? संवेदनशीलता है कि संवेदनशीलता नहीं है? अभी आपने ही स्वयं कहा कि सरकार की ओर से कोई जाकर ये कहे कि जो हुआ सो हुआ। बताइए, ऐसी बात कहने पर कुछ दिन पहले कितना बवाल हुआ था और आज ये कहना कि जो हुआ सो हुआ, आज थोड़ा सा तो संवेदनशील शब्द इस्तेमाल करने चाहिए। आज इतना तो कहना चाहिए कि हम साथ हैं, ये दर्द आपका ही नहीं अकेले, ये हमारा भी दर्द है, आइए हमको एक मरहम लगाने का मौका दीजिए। आज इतना तो कहना चाहिए। अगर नहीं लोग है, लोगों को समझ है और अगर सरकार में बैठे सत्ता उन लोगों को ये समझ नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात है।